इसके धेर सारे एक्जाम्पल्स वाली काफी स्टॉरीज आपको पहले से ही पता हैं तो क्या हॉलिवुड की फिल्मों में भी बॉलिवुड स्टार्स को उनकी पॉपलारिटी के बेस पर ही काम मिलता है इसका जवाब दे रहे हैं इर्फान खान और इसमें उनका साथ दे रहे हैं अर्जुन रामपाल अपनी इंडिस्ट्री के आप कितने भी बड़े स्टार हो लेकिन हॉलिवुड में रोल के हिसाब से हर आक्टर को देना पड़ा है ओडिशन ओडिशन की बात बताते-बताते इर्फान ने खोल दी बॉलिवुड के एक ऐसे स्टार की बोल जिनकी फिल्में इन दिनों लोगों को काफी पसंद आरही है लेकिन इस्टार को हॉलिवुड के फिल्मेकर्स ने कर दिया था रिजेक्ट इर्फान खान से सुनिये इस्टार का नाम जी हाँ, जान इब्रहाम को हॉलिवोड की एक फिल्म में नहीं मिल सका था प्रेक इर्फान का इस तरह जान की बोल खोलना, जान को शायद पसंद ना आए लेकिन कई हॉलिवोड फिल्मों में काम कर चुके इर्फान जान से इस मामले में थोड़े आगे ही रहे है लेकिन दोनों ही स्टार्स ने बॉलिवोड में स्पाय थ्रिलर्स का एक नया कॉंपटिशन जरूर शुरू कर दिया है इर्फान और अर्जुन की स्पाय थ्रिलर टी-डे की तारीफ हुब हो रही है तो मदरास काफे के फर्स्ट लुक ने भी हिंदी फिल्मों के व्यूजर्स में एक नई कुरियोसिटी जगा दी है जून ने आपको पहले ही दिखाया था कि मदरास काफे के फर्स्ट लूंच पर जॉन ने इशारो एक तरफ जॉन इशारों में स्पाय थ्रिलर एक ठाट टाइगर पर निशाना साथ कर अपनी फिल्म के लिए जमीन तयार कर रहे थे तो दूसरी तरफ इरफान ने डिरेक्ट जॉन का नाम हॉलिवूड की फिल्मों के रिजेक्शन में लेकर उनके करियर के जमीन की मिट्टी खोदने की कोशिश कर डाली स्पाइब के खेल में अर्फान के रियल खुलासे से जॉन क्या अब इरफान का कोई और खुलासा करेंगे या फिर्थ वो हॉलिवुड फिल्म में रोल करके डिरेक्ट इरफान को इसका जवाब देंगे यह देखने के लिए करना पर सकता है थोड़ा सा इंतजार बीरो रपोर्ट, जूम, मॉंबाइ